नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम magnetic field की बाउंड्री कंडीशंस के बारे में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे ये मैंने कोई भी एक सरफेस ले रखी है, इस सरफेस से ऊपर कोई एक मीडियम है और इस सरफेस से नीचे लेटर से कोई एक अलग मीडियम है। तो दो अलग-अलग मीडियम्स के बीच में ये एक सरफेस इंटरफेस है जो मैंने यहाँ पे दिखा रखा है। तो यहाँ पे लेटर से इस सरफेस से ऊपर कोई मीडियम वन है और इस मीडियम की कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं जो दे रखी हैं। लेट अस से म्यू वन इसका परमिएबिलिटी है और एप्सिलॉन वन इसकी परमिटिविटी है, और ये जो मीडियम है ये नॉन कंडक्टिंग मीडियम है, यानी सिग्मा इसका जीरो दे रखा है। इस सरफेस से नीचे लेटर से कोई दूसरा मीडियम है और उसकी करेक्टरिस्टिक्स दे रखी है म्यू टू यानी सेकेंड मीडियम का permeability, epsilon two second medium की परमिटिविटी, और सेकेंड मीडियम भी आपका नॉन कंडक्टिंग है, that is sigma आपका जीरो दे रखा है। ठीक है, इसी के साथ ये जो सरफेस है, let us से ये सरफेस आपकी या तो ये जो सरफेस है या तो ये एक्स वाई प्लेन में होगा या वाई जेड में या एक्स जेड में। तो अभी हम इन जनरल मान लेते हैं इस सरफेस की जो इक्वेशन है let us से v is equal to कुछ कांस्टेंट दे रखी है। ठीक है, तो इस सरफेस से ऊपर जो v है वो इस कांस्टेंट से बड़ा होगा और इस सरफेस से नीचे जहां सेकंड मीडियम है वहां v इस कांस्टेंट से नीचे होगा। आगे चल के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सोल्व करूंगा तो ये कॉन्सेप्ट बहुत आसान हो जाएगा कि ये v क्या दे रखा है। अभी सिर्फ ये समझ लीजिए कि ये जो सरफेस है ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। सरफेस से ऊपर v c से बड़ा है और सरफेस से नीचे v c से छोटा है। C आपका कोई भी कांस्टेंट है और v आपका कोई भी एक वेरिएबल है। ठीक है, तो अब देखिए इसी के साथ ये जो सरफेस है इसमें सरफेस करंट डेंसिटी भी आपको दी जाती है, that is के वेक्टर। ठीक है, ये आपको दे रखी होगी। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है बच्चों, इतनी सी इंफॉर्मेशन से आप सबसे पहले एक काम करें, ए जी कैप वेक्टर निकाल लें। ये मैं बताऊंगा क्या होता है। ये क्या होगा आपका, जो भी ये इक्वेशन दे रखी है इसका आप ग्रेडियंट निकाल लें। ठीक है, डेल we divided by जो भी ग्रेडियंट आएगा उसका फिर आप मैग्नीट्यूड भी निकाल लें। तो वो क्या होगा, this is del V magnitude. ठीक है, और यहाँ पे जो आपका v है वो क्या है, v is equal to constant. तो यहाँ पे जो आपका v है वो आप यहाँ पे लिख दीजिए v is equal to constant, और किस तरीके से इंक्रीज होगा किस डायरेक्शंस में।
इस, इस तरीके से ये इंक्रीज होगा। ठीक है, अब देखो ये जो हमारा ए जी कैप है ये क्या है, ये आपकी डायरेक्शन बताएगा कि magnetic field किस मीडियम से किस मीडियम की तरफ जा रही है। तो जो ए जी कैप है इसीलिए ये ज़रूरी है, एक यूनिट वेक्टर है और ये आपको क्या बताएगा, will have same direction. बहुत इंपॉर्टेंट है ये और बहुत आसान है इसको निकालना, in which magnetic field is moving. तो अगर magnetic field की डायरेक्शन आपको नहीं दे रखी है और आपने ए जी कैप निकाल लिया तो वो डायरेक्शन ही आपकी magnetic field की डायरेक्शन होगी, magnetic field is moving. ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे हम बढ़ते हैं। ए जी कैप हमने निकाल लिया और जो ए जी कैप है उसको सरफेस जो दे रखी है उस पे आपको रिप्रेजेंट करना है। तो लेट अस से यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर देता हूँ, ए जी कैप। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है एक और इम्पोर्टेंट टर्म है जो आपको पता होना चाहिए, वो है आपकी A N one two cap. ये क्या है, ये है एन मतलब नॉर्मल, तो ये है आपका normal unit vector, A cap है तो नॉर्मल यूनिट वेक्टर। अब कहां से कहां तक, from medium one, medium one to medium two. बस यही थी आपकी कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो आपको पता होना चाहिए। तो कोई भी क्वेश्चन अगर दिया जाएगा magnetic field पे तो ये आपको दो यूनिट वेक्टर्स हैं जो आपको निकालने होंगे। ये है आपका normal unit vector from medium one to medium two. ठीक है, अब हम आगे इसका जो भी सिनेरियो है वो ड्रॉ करते हैं। Let us से ये मेरा कोई भी एक सरफेस है, ठीक है, और इस सरफेस ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है v equal to c। V equal greater than c है तो मेरा क्या हो जाएगा, फर्स्ट मीडियम, और v आपका लेस देन c है तो आपका क्या हो जाएगा, सेकंड मीडियम। ठीक है, और यहाँ से आप ध्यान दीजिए, यहाँ से मेरा मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है बी टू जो सेकंड मीडियम में है। ठीक है, लेकिन जब ये फर्स्ट मीडियम में जाएगी तो इसको मैं रिप्रेजेंट करूंगा बी वन। ठीक है, ये magnetic flux density first medium और ये हमारी सेकंड मीडियम। ऐसे ही सेकंड मीडियम में magnetic field intensity है let us से एच टू, और जब इस मीडियम में जाएगी तो वो क्या हो जाएगी, let us से एच वन। ठीक है, तो अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, ध्यान दीजिए, जो आपका बी टू है जो भी magnetic field होगी वो magnetic field आपके दो कंपोनेंट से बनी होगी, एक टेंजेंशियल कंपोनेंट होगा, दूसरा आपका नॉर्मल कंपोनेंट होगा। तो जो बी टू का टेंजेंशियल कंपोनेंट है वो इस डायरेक्शन में होगा, इसको मैं क्या बोलूँगा, बी टू टी। और इसका जो नॉर्मल कंपोनेंट है वो किस डायरेक्शन में होगा, वर्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन में। तो ये क्या हो जाएगा, this is B two N, ठीक है। ऐसे ही एच टू जो magnetic field intensity है इस डायरेक्शन में बच्चों इसका H two T tangential component और इस डायरेक्शन में बच्चों इसका H two N normal component. Similarly first medium में भी जो बी वन एच वन है इसके कंपोनेंट आप दिखा दीजिए। तो इस डायरेक्शन में अगर होगा तो ये क्या है, this is B one T tangential component, ये आपका क्या है, टेंजेंशियल कंपोनेंट है, और, और ये आपका होगा normal component, this is B one N, ठीक है। ऐसे ही आपका एच में भी इस डायरेक्शन में होगा एच वन टी और बच्चों इस डायरेक्शन में होगा एच वन एन, ठीक है। ये आप अब जो भी magnetic field फर्स्ट और सेकंड मीडियम में है उसके कंपोनेंट मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर लिए हैं। अब मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ, ध्यान से देखिए। आगे हम बात करते हैं मीडियम वन की। मीडियम वन, मीडियम वन में क्या सीन है, ये मीडियम वन है। मीडियम वन में आपका बी वन कोई एक मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी था, बी वन वेक्टर। ये किस किस से बना होगा, ये एक ये कंपोनेंट है और एक ये कंपोनेंट है, तो इसको हम लिख सकते हैं this is B one N vector plus this is B one T. N मतलब नॉर्मल कंपोनेंट, टी मतलब टेंजेंशियल कंपोनेंट, ठीक है। अब इसी के साथ फर्स्ट मीडियम में magnetic field intensity H one दे रखी है, ये क्या होगी, H one N vector plus H one T vector, ठीक है।
ये हो गया। अब देखो आप, सबसे पहले आप फर्स्ट मीडियम में अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड आपको दे रखी है तो आप उसका नॉर्मल कंपोनेंट कैसे निकालोगे, तो ये आप हमेशा ध्यान रखना। बी वन एन अगर आपको ये निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो फर्स्ट मीडियम में मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी दे रखी है बी वन, उसके साथ आप डॉट प्रोडक्ट करेंगे किसका, ए जी कैप। अब समझ आया जो ए जी कैप हम यहाँ निकालते थे उसका कितना बड़ा यूज है। ये इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे और अगेन जो हमारा A Z cap unit vector है ये इसके साथ फिर से, अ, मल्टीप्लाई करोगे। इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो स्केलर वैल्यूज आएगा और अगेन इस वेक्टर के साथ डायरेक्शन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वो नॉर्मल, अ, <clears throat> normal, अ, कंपोनेंट आ जाएगा। तो ओवरऑल बी वन एन इस तरीके से निकाल लिया जाएगा। अब जो normal component magnetic fl-, field intensity का है वो कैसे निकलेगा, this is H one N vector तो है ही, ये होगा आपका H one dot product with A Z cap, ठीक है, ये हो गया। और अगेन आप मल्टीप्लाई करते जाएंगे किसके साथ, ए जी कैप के साथ। तो ये आपका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट फार्मूला आ चुका है, फर्स्ट मीडियम का नॉर्मल कंपोनेंट आप कैसे निकालते हो। ऐसे ही आप अब सेकंड मीडियम पे फोकस करेंगे, है ना। तो सेकंड मीडियम जो है उस पे हमने फोकस किया, तो सेकंड मीडियम में एक तो बी टू है, एक एच टू है। तो ये जो बी टू है magnetic flux density in second medium, ये किसके बराबर होगा, ये होगा आपका B two N plus B two tangential. तो एक नॉर्मल कंपोनेंट है, एक टेंजेंशियल कंपोनेंट है। सिमिलरली अगर एच टू पूछे तो एच टू पूछेगा तो क्या होगा, this is H two N plus H two T, यही होगा। और अब इनमें से आपको नॉर्मल कंपोनेंट निकालना पड़े तो क्या करोगे, सेम फार्मूला जो यहाँ पे अप्लाई किया, मैं बी टू एन निकालना चाहता हूँ तो ये क्या होगा, जो बी टू आपको सेकेंड मीडियम में दे रखा है इसके साथ आपने डॉट प्रोडक्ट करना है ए जी कैप, इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया। अगेन फिर क्या करोगे, ए जी कैप वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई भी कर दोगे। ये तो बी टू एन है। ऐसे ही आपको क्या करना पड़ेगा, एच टू एन, ठीक है, ये क्या करोगे, एच टू आपको दे रखा होगा सेकंड मीडियम का, इसके साथ आप डॉट प्रोडक्ट करोगे ए जी कैप वेक्टर की, यहाँ से मल्टीप्लाई करके कोई स्केलर वैल्यूज आएगी। इसके बाद अगेन ये जो A Z cap unit vector है इसके साथ उसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये भी आपका सेकंड मीडियम का नॉर्मल कंपोनेंट आपका आ चुका है। ठीक है, वीडियो थोड़ा लेंथी हो रहा है इसीलिए जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें आपको बताऊंगा कि जो नॉर्मल कंपोनेंट है और टेंजेंशियल कंपोनेंट है वो किस तरीके से बाउंड्री कंडीशंस अप्लाई करके निकाले जाते हैं। So this is the end of the video. Thank you so much for watching this video.